देखिए अंदर से मसालों से भरा और ऊपर से ना बहुत ही सॉफ्ट। और खाने की बात करूँ तो बहुत ही डिलीशियस होता है।
क्या
और इसको खाने के लिए ना मैं आप लोगों के साथ एक चटनी भी शेयर करने वाली हूँ जो बहुत ही डिलीशियस होता है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, Tannu Mannu desi kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं मसालों से भरी kulche की रेसिपी लेकर आई हूँ फ्रेंड। उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी पसंद आएगी और पसंद आए तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। और जो लोग न्यू हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि हमारा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुँचे।
kulcha बनाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पे 500 ग्राम मैदा लिया है। अभी यहाँ पे क्या करेंगे, स्वाद अनुसार नमक यानी कि एक चम्मच मैं यहाँ पे नमक ऐड कर रही हूँ। और साथ ही साथ यहाँ पे देखिए डेढ़ चम्मच चीनी, एक चम्मच बेकिंग पाउडर और हाफ चम्मच से भी कम यहाँ पे सोडा ऐड करूँगी। और देखिए इन सबको अच्छे से मिलाने के बाद ना मैं यहाँ पे 100 ग्राम नॉर्मल दही यहाँ पे ऐड करके इस सबको अच्छे से मिलाऊँगी। अब इन सबको अच्छी तरीके से मिलाने के बाद देखिए मैं यहाँ पे ना गुनगुना गर्म पानी से ना हमारा जो डो है उसको बना लेंगे। ज़्यादा गर्म पानी नहीं दीजिएगा, बस गुनगुना गर्म ही पानी हमें यहाँ पे ऐड करके इसको अच्छे से गूंदना है। तो लीजिए हमारा डो अभी परफेक्ट तरीके से तैयार है। मैं ना अभी यहाँ पे देखिए थोड़ा सा वेजिटेबल ऑयल इसके ऊपर लगा दूंगी और ना इसको ढककर साइड पे रख देंगे। डो तो हमारा तैयार हो चुका है। अभी अंदर के मसाले के लिए देखिए मैंने यहाँ पे फ्रेश मटर लिया है और इसको देखिए अभी क्या करेंगे, इसका मसाला बनाएंगे। तो मसाला बनाने के लिए देखिए मैं यहाँ पे क्या करूँगी, मिक्सी में इसको ऐड करके ना इसको देखिए ग्राइंड कर लेंगे और ज़्यादा बारीक पेस्ट इसका नहीं बनाएंगे, बस इसको दरदरा रखना है। तो देखिए यहाँ पे हम ना इसको इस तरीके से ग्राइंड किए हैं। देखिए ज़्यादा बारीक भी नहीं और ज़्यादा मोटा भी नहीं, हमें इसी तरीके का मटर रखना है। अभी मैं यहाँ पे देखिए दो टमाटर, एक अक्खा लहसुन और यहाँ पे दो इंच अदरक, दो हरी मिर्च को भून लूँगी। अभी हमारा टमाटर अदरक लहसुन देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से भुन चुका है। मैं अभी इसको ठंडा करने के लिए ना पानी में डुबो दूंगी। अभी मैं यहाँ पे देखिए बड़े चम्मच का एक चम्मच वेजिटेबल ऑयल ऐड करूँगी और तेल जब अच्छी तरीके से गर्म हो जाए ना, मैं यहाँ पे छोटे चम्मच का एक चम्मच यहाँ पे मैं सौंफ ऐड करूँगी, यानी कि पान मोहरी ऐड करूँगी। और पान मोहरी जब अच्छी तरीके से गर्म हो जाए ना फ्रेंड, मैं यहाँ पे एक मीडियम साइज का प्याज को बॉक्स कटिंग में मैंने प्याज को कट करके यहाँ पे ऐड कर दिया है। और डालने वाला वीडियो ना फ्रेंड मेरा यहाँ पे अभी मिस हो गया था, इसके वजह से नहीं यहाँ पे दिख रहा। अभी घर का बेसिक मसाला ऐड करूँगी, जैसे कि मैंने छोटे चम्मच का एक चम्मच मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर ऐड करके थोड़ा सा पानी ऐड करके ना इसको हम भुनेंगे। अब जब तक के मसालों का कच्चा स्मेल चला ना जाए तब तक को देखिए हम यहाँ पे अच्छे तरीके से भूनेंगे। अब अपने स्वाद के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे नमक भी ऐड कर दिया है। तो देखिए अभी दो मिनट तक इसको पकाने के बाद ना हमारा मसाला बिल्कुल तैयार है।
मसालों का कच्चा स्मेल भी चला गया है। और अभी मैं यहाँ पे क्या करूँगी, मैंने जो दरदरा फॉर्म में जो मटर को पीसा है ना, मटर को यहाँ पे ऐड कर देंगे। और मटर ऐड करने के बाद मिक्सी को मैं अच्छी तरीके से धोकर उसका पानी भी ऐड कर दूँगी और इसको ना बिल्कुल मीडियम टू लो फ्लेम में तीन से चार मिनट तक पकाएंगे। हमारा मटर यहाँ पे देखिए पिसा हुआ है तो ज़्यादा वक्त नहीं लगता पकने में, जल्दी ही पक जाता है। और फ्रेंड इसका ना टेस्ट बहुत बढ़िया होता है, आप भी कभी टेस्ट कीजिएगा और रोटी के संग में बहुत बढ़िया लगता है, बहुत ही अमेजिंग सा इसका स्वाद होता है। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं तो अभी अंदर की स्टफिंग के लिए भी बना रही हूँ ये मटर मसाला। लो फ्लेम में देखिए तीन मिनट तक पकाने के बाद ना हमारा मटर अच्छी तरीके से पक चुका है। और मैं ना अभी एंड में इसका स्वाद और भी बढ़ाने के लिए ना यहाँ पे देखिए धनिया पत्ता ऐड कर रही हूँ। तो देखिए हमारा अभी जो अंदर के स्टफिंग के लिए हमारा मटर मसाला बिल्कुल तैयार है। आप भी ट्राई कीजिएगा, आपसे रिक्वेस्ट है और फीडबैक में बताइएगा कैसा लगा। अब देखिए टमाटर, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च को जो हमने जो भुना है ना, अब हम क्या करेंगे, इसको ना कूट लेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च जिसका मैं छिलका निकाल ली हूँ, उसको क्या करेंगे पहले ऐड करेंगे और इसको
अच्छी तरीके से कूट लेंगे।
तो अभी देखिए मैंने यहाँ पे बारीक तरीके से इसको कूट लिया है। अभी क्या करेंगे, हमारा भुना हुआ टमाटर को चाकू के सहायता से पहले छोटे-छोटे चॉप करके यहाँ पे ऐड करेंगे और उसके बाद ना हम लोग टमाटर को भी अच्छी तरीके से कूट लेंगे। और देखिए इससे ना बहुत बढ़िया आता है। आप लोग सोच रहे होंगे कि मिक्सी में भी बहुत अच्छा हो जाता है, बहुत टेस्टी होता, लेकिन नहीं, कभी इस तरीके से आप लोग चटनी ट्राई कीजिएगा। हमारे घर में तो सभी लोग पसंद करते हैं, उम्मीद करती हूँ आपको भी पसंद आएंगे। टमाटर को भी देखिए मैंने अच्छी तरीके से छान लिया है। अभी ना मैं यहाँ पे एक चम्मच दही ऐड करूँगी, लेकिन आप अगर दही को स्किप करना चाहते हो ना, दही को स्किप भी कर सकते हो। और देखिए अभी दही को भी इसको अच्छे से मिला लेंगे। और साथ ही साथ ना मैं यहाँ पे देखिए बारीक कटा हुआ पुदीना पत्ता और धनिया पत्ता को भी ऐड कर दूँगी। और मैं यहाँ पे खटास के लिए नींबू इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, मैं यहाँ पे इमली का पानी इस्तेमाल कर रही हूँ। इमली का पानी से ना इसका स्वाद दोगुना बढ़ जाएगा और खाने में बहुत बढ़िया लगता है। और देखिए स्वाद के हिसाब से नमक भी ऐड कर दूँगी। और नमक ऐड करने के बाद अब इन सभी को अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे। तो लीजिए हमारा यहाँ पे चटनी तो तैयार हो चुका है। अभी इसका ना स्वाद हम डबल करेंगे। तो इसके लिए मैं क्या करूँगी, पहले तो इसको कटोरी में निकाल लूँगी, छोंक लगाने का चम्मच लूँगी और छोंक लगाने के चम्मच में ना मैं अभी यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल ऐड करूँगी। अब तेल जब अच्छी तरीके से गर्म हो जाए ना, मैं यहाँ पे हाफ चम्मच जीरा ऐड कर रही हूँ। और जीरा जब अच्छी तरीके से चटक जाए ना, मैं यहाँ पे देखिए बॉक्स कटिंग में यहाँ पे प्याज ऐड किया है और मैं यहाँ पे देखिए छोटे साइज़ का प्याज को यहाँ पे ऐड करी हूँ और साथ ही साथ कड़ी पत्ता को भी ऐड कर दूँगी। अभी देखिए इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करना, बस हल्का सा फ्राई करेंगे और इसको चम्मच से थोड़ा सा हिलाएंगे। और हिलाने के बाद देखिए हमारा जो चटनी है ना उस पर हम लोग छोंक लगा देंगे। तो लीजिए हमारा चटनी बिल्कुल तैयार है और बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही अमेजिंग टेस्टी होता है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और घर में भी आप लोगों के ना सभी लोग पसंद करने वाले हैं। अभी हमारा गूंदा हुआ आटा जो है देखिए पहले से फूल चुका है। अभी ना थोड़ा सा फिर से मैं इसको छानूंगी देखिए इस तरीके से, और अभी छान के ना मैं इसके लोइयाँ काट लूँगी।
तो हमारा लोहिया देखिए इस तरीके से हमें काटना है, ना ही ज़्यादा छोटा और ना ही ज़्यादा बड़ा, इसी तरीके का हमें लोहिया रखना है। मैं यहाँ पे देखिए एक लोहिया ली हूँ। अभी ना इसको क्या करेंगे, इसके हाथों के सहायते से इस तरीके से मैं देखिए गोल गोल करूँगी और ना बीचों के ओर इस तरीके से मैं दबाऊँगी तो एक कटोरी जैसा हो जाएगा। अभी इसके अंदर मैं स्टफिंग भरूँगी, ज़्यादा स्टफिंग मत भरिएगा, इससे क्या होता है निकल जाता है। और ये वाला प्रोसेस जो होता है ना फ्रेंड, क्या होता है कि हम लोग जब भी बेलने जाते हैं, जो इसका जो अंदर का स्टफिंग होता है ना वो बाहर की ओर निकलने लग जाता है। ये मेरे साथ भी होता है, लेकिन मैं आज के प्रोसेस में दो टाइप्स के आपको दिखाऊंगी किस तरीके से परफेक्ट तरीके से इसको बेलना है, जिसकी वजह से इसका अंदर का जो स्टफिंग है वो बाहर की ओर नहीं निकले और हमारा जो kulcha है परफेक्ट बने। तो देखिए सबसे पहले तो मैं इस तरीके से बना रही हूँ और मेरा भी निकल रहा है, जैसे कि मैं आपको दिखाने के लिए कर रही हूँ। तो मैं देखिए मैं फिर से इसको बेल रही हूँ और इस तरीके से मुझे अभी ना ही ज़्यादा इसको बड़ा करना है, बस हल्के हल्के हाथों में इस तरीके से बेलना है और लंबे आकार में इसको इस तरीके से देखिए बनाना है। और जब देखिए अच्छे तरीके से बन जाए ना, और मेरा भी यहाँ पर देख ही सकते हो आप हल्के हल्के से निकल आ रहा है स्टफिंग। तो देखिए अभी इस तरीके से तैयार है। मैं इसके ऊपर ना यहाँ पे कलौंजी ऐड कर रही हूँ, मतलब काला जीरा, और कुछ यहाँ पे देखिए मतलब धनिया पत्ता को यहाँ पे ऐड करके इस तरीके से हल्के हल्के हाथों में दबाऊंगी। तो आप इसको इस तरीके से भी कर सकते हो, लेकिन इससे क्या होता है हमारा जो स्टफिंग है वो बाहर की ओर दिखता है। मैं आपको एक और प्रोसेस बताऊंगी जिससे कि हमारा स्टफिंग बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। दूसरे प्रोसेस में देखिए मैं अभी लोहिया लूँगी और लोहिया लेके ना इस तरीके से देखिए पहले मैं छोटे-छोटे उसके दो हिस्से कर लूँगी। अभी इसको फिर से देखिए मैं राउंड करके ना अभी आटे के सहायते से इसको बेल लूँगी। अभी हमें ना फिर से सेम तरीके से ही बेलना है, मतलब लंबा लंबा जिस तरीके से मैं बेल रही हूँ आप यहाँ पे देख ही सकते हो। तो इस तरीके से बेल के हमें एक रोटी बना लेना है। अभी देखिए एक तो यहाँ पे हो गई, फिर से हमें क्या करना है सेम तरीके से
दूसरा लोहिया लूँगी और इसी तरीके से ना लंबे आकारों में मैं रोटी बेल लूँगी। बस हल्के हाथों से आप रोटी को बेलिएगा। मैं भी यहाँ पे वीडियो लंबा हो जाएगा इसके वजह से ना मैं यहाँ पे स्पीड बढ़ा दी हूँ, लेकिन आप लोगों को हल्के हाथों में इस तरीके से लंबे आकारों में रोटी को बेलना है। तो देखिए मैं यहाँ पे एक और देखिए रोटी बना ली हूँ। अभी क्या करेंगे,
मटर का जो मसाला बनाया है ना
अभी इसके ऊपर इस तरीके से चम्मच के सहायते से रख देंगे। जब हमारा मटर मसाला को रख देंगे ना इसके ऊपर देखिए मैं यहाँ पे मैदा और पानी का एक घोल बनाया है। अभी इसके ऊपर ना इस तरीके से मैं चिपका दूंगी और इसके वजह से ना बहुत ही बढ़िया तरीके से चिपक जाएगा और हमारा जो रोटी है ना बिल्कुल भी नहीं खुलेगा, एकदम परफेक्ट तरीके से चिपक जाएगा।
अभी देखिए चिपकाने के बाद ना मैं इसके ऊपर ना फिर से वो मैदा और पानी का घोल को भी लगाऊंगी और लगाने के बाद यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे कलौंजी और धनिया पत्ता को भी ऐड कर दूंगी, जिससे हमारा kulcha का लुक जो है ना बहुत ही अच्छा लगेगा और धनिया पत्ता का फ्रेगरेंस भी आएगा तो खाने में बहुत बढ़िया लगता है।
अभी हमारा kulcha देखिए सीखने के लिए तैयार है और अभी मैं सेम तरीके से ना बाकी सबको भी इसी तरीके से बेल लूँगी। अभी यहाँ पे देखिए, आप यहाँ पे देख ही सकते हो मैंने जो डायरेक्ट मसाला ऐड करके जो बेला है उसका शेप और जो मैंने इसके ऊपर कवर करके किया है इसका शेप देखिए। जो मैंने डायरेक्ट बेला है ना वो मसाला देखिए अंदर से दिख रहा है, लेकिन हमारा जो इस तरीके का है परफेक्ट हुआ है। अभी kulcha बनाने के लिए मैंने देखिए लोहा का तवा लिया है और नॉन स्टिकी तवा में तो बिल्कुल भी नहीं होगा। तो मैं इस तरीके से लोहा के तवा को जब अच्छी तरीके से गर्म हो जाए ना, मैं यहाँ पे देखिए पानी ऐड करूँगी और पानी ऐड करने के बाद ना हमारा kulcha जो है इसमें ऐड कर देंगे और ऐड करने के बाद ना इसको अच्छे से कवर कर देंगे। पानी की वजह से ना अच्छे से अंदर तक अच्छे से पकेगा और ऊपर की ओर ढक देंगे। देखिए अभी ना थर्टी सेकेंड तक ढकने के बाद ना मैं इसको देखिए पलट दूंगी। और देखिए लो फ्लेम में ना हम लोग थर्टी सेकेंड तक इसको रखे थे। इसको पलटने के बाद देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया है और इसका जो फ्रेगरेंस आ रहा था ना वो भी बहुत ही बढ़िया आ रहा था, बिल्कुल जैसे ढाबे में मिलता है ना उस तरीके का। अभी मैं दोनों ओर से जब अच्छे से सिक जाए ना, मैं यहाँ पे ऐड करूँगी बटर, लेकिन आप चाहो तो इसको घी से भी सेलो फ्राई कर सकते हो। मैं अभी मीडियम टू हाई फ्लेम में इसको फ्राई कर रही हूँ। तो देखिए हमारा यहाँ पे kulcha देखिए थोड़ा सा फूल भी चुका है और ना इस तरीके से आप भी ट्राई कीजिएगा, बहुत बढ़िया लगता है। अभी हमारा देखिए kulcha तैयार है और मैं सेम तरीके से ना बाकी सबको भी इस तरीके से फ्राई कर लूँगी। तो हमारा अभी यहाँ पे देखिए सारा kulche तैयार है। और फ्रेंड वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आज के लिए इजाज़त चाहूँगी, मिलते हैं किसी और रेसिपी के संग। और हाँ, मेहनत है थोड़ी, इसको ट्राई करो आप भी और इस भागम भाग वाली ज़िंदगी में घर के सेफ बनो कभी-कभी। अल्लाह हाफिज़, थैंक्स फॉर वॉचिंग।